Hi dear students, welcome back to my YouTube channel Learning Brightly में आपका स्वागत है। सो डियर स्टूडेंट्स, आज हम कर रहे हैं interrogative sentences. Interrogative sentences present indefinite tense, ठीक है। हम सिंपल और नेगेटिव कैटेगरी ऑलरेडी कर चुके हैं, जैसे कि आपको मैंने अपनी पिछली क्लासेस में बता दिया है। आज हम करेंगे इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस। जैसे कि आपको पता है कि इसमें do does का यूज़ होता है, ठीक है, नेगेटिव सेंटेंसेस में और सिंपल में यूज़ ऑफ एस और ई एस। आज हम करते हैं do does का अच्छे से उपयोग, यानी कि यूज़ करेंगे इसे अच्छे से और इसे अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं ताकि हमारी इंग्लिश और बेहतर हो। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के लिए do does लगाना है, ठीक है, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर लास्ट में ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब आपको ये ध्यान रखना है कि डू किसके साथ लगेगा, जैसे कि मैंने आपको नेगेटिव कैटेगरी में ऑलरेडी बता दिया है। अगर आपका सब्जेक्ट है आई, you, we, दे और प्लूरल तो आपको डू लगाना है। अदरवाइज अगर आपको डज कब लगाना है, अगर आपका सब्जेक्ट है he, she, it, any name और सिंगुलर, ठीक है। I hope कि आपको ये ऑलरेडी क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड पर। नीचे देखिए, जैसे कि हम जब इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस बनाते हैं तो हमें ध्यान रखना है do does subject verb की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है, और लास्ट में ऑब्जेक्ट, ठीक है। जैसे इस सेंटेंस में देखो क्या लिखा हुआ है, डज ही लाफ, यानी कि देखो सब्जेक्ट क्या है, ही, ही के साथ क्या आएगा, डज, सब्जेक्ट आ गया, ऑब्जेक्ट क्या है इसके, सॉरी वर्ब क्या है इसके अंदर, लाफ। नेक्स्ट क्या है, डज she weep, does यानी कि शी के साथ क्या आएगा, डज, है ना। इन दोनों में से आपको एक लगाना है, ठीक है। तो शी के साथ क्या आया आपका, डज, सब्जेक्ट क्या है, she, first form क्या है, we one का मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वीप। पहले सेंटेंस में क्या वह हंसता है, सेकंड सेंटेंस में क्या वह रोती है, ठीक है। वीप का मतलब रोना भी होता है, ठीक है, और क्राई भी आजकल यूज़ कर लेते हैं। नेक्स्ट देखिए, do you think more, यानी कि यू के साथ क्या आएगा, डू आएगा, सब्जेक्ट है यू और फर्स्ट फॉर्म क्या है, थिंक, और ऑब्जेक्ट क्या है, मोर, ठीक है। I hope कि आपको ये क्लियर हो गया है। आपने ये ध्यान रखना है, do does पहले आएगा, फिर सब्जेक्ट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट, ठीक है। सीधे next one, just have a look. जैसे डू यू लर्न इंग्लिश, क्या है, डू यू थिंक मोर, यानी कि क्या तुम ज़्यादा सोचते हो। पहले ये सेंटेंस पढ़ लेते हैं फिर वो करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस है डू यू लर्न इंग्लिश, क्या तुम इंग्लिश सीखते हो। डू यू स्पीक इंग्लिश, क्या तुम स्पीक यानी कि क्या इंग्लिश बोलते हो। Next, do you go to gym. Dear students, इसके अंदर आपने ये ध्यान रखना है यू के साथ क्या आता है, डू, तो आपने क्या लिखा, do you, do you, do you, do you, ठीक है। फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और लास्ट में object, simple. Do you go to gym, क्या आप जिम जाते हो। लेकिन जैसे ही आपका सब्जेक्ट चेंज होता है, जैसे कि देखिए यहाँ पर आ गया ही, तो ही के साथ क्या लगाया, does. Does he play with you, क्या वो तुम्हारे साथ खेलता है। अब देखो फिर हमारा सब्जेक्ट क्या आ गया, she, she के साथ भी क्या लगाएंगे, डज लगाएंगे। डज she think positive, क्या वो पॉजिटिव सोचती है। लेकिन जैसे ही हमारा सब्जेक्ट क्या हुआ, चेंज हुआ, क्या वो यहाँ आते हैं यानी कि वे, तो क्या हो जाएगा, डू दे कम here, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, डू यू स्पीक लाई, क्या तुम झूठ बोलते हो, ठीक है, ये तो ऑलरेडी आपको क्लियर है। सीधे नेक्स्ट स्लाइड, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, इस सेंटेंस के अंदर हम कर रहे हैं, जस्ट मैं एक मिनट कलर ले रहा हूँ ताकि मेरे को अच्छे से क्लियर करना है आपको एक एक चीज़ को, तभी मैं कलर चेंज करता रहता हूँ ताकि आपका भी ध्यान बना रहे वीडियो के अंदर, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक देखना है, बहुत अच्छे से समझ में आएगी। जैसे डू दे कम here, क्या वे यहाँ आते हैं, और डू यू स्पीक लाइक, क्या तुम झूठ बोलते हो। डज शी हेल्प यू, देखो सब्जेक्ट क्या हो गया, शी, शी के साथ क्या आएगा, डज, ठीक है। तो डज शी हेल्प यू, क्या वो तुम्हारी मदद करती है, ठीक है। सिंपल हमने सीखा था परसों, कल हमने किया था नेगेटिव, आज हम कर रहे हैं इंटेरोगेटिव, ठीक है। अब डू दे विजिट यू, ठीक है, इंटेरोगेटिव में क्या होगा, डू पहले आ जाएगा, डू दे विजिट यू. फिर does she teach, sorry does he teach you, क्या वो तुम्हें पढ़ाते हैं। डू यू वॉच आईपीएल, क्या आप आईपीएल देखते हो। डू गीत एंड हरलीव, अब देखो यहाँ पर क्या है, हरलीव और गीत प्लूरल है, क्या हरलीव और गीत गेम्स खेलते हैं, do Geet and Harliv play games, ठीक है, क्लियर हो गया। सीधे नेक्स्ट वन। अब जैसे इसके अंदर देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, यहाँ पर आया है जैसे डज ही वर्क हार्ड, क्या वह मेहनत करता है, क्योंकि देखो ही के साथ क्या आएगा, डज, फर्स्ट फॉर्म क्या है वर्क, और फिर ऑब्जेक्ट हार्ड। अब देखो do you wake up early, क्या तुम जल्दी उठते हो। डू यू हेल्प अदर्स, क्या तुम दूसरों की हेल्प करते हो। तो ये तो सिंपल इंटेरोगेटिव है, इसमें डू डज पहले आता है। लेकिन अब हम जो नीचे करने जा रहे हैं इसमें आपको ये ध्यान रखना है, ये है हमारी इंटेरोगेटिव कैटेगरी जो डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड से स्टार्ट होती है। डब्ल्यू एच फैमिली यानी कि what, what मैंने क्या, व्हेन मैंने कब, हाउ मैंने कैसे, वाई मैंने क्यों, विच मैंने कौन सा, हुज मैंने किसका, वेयर मैंने कहाँ, विद हुम मैंने किसे, हु मैंने कौन, ये सारे के सारे डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स हैं। तो मैंने ये लिखा है कि सबसे पहले क्या है कि डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड आएगा, फिर इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के लिए क्या करना है, डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड, फिर डू डज, जो अभी तक आपने देखो ये सारे सिंपल इंटेरोगेटिव थे जिसमें डब्ल्यू एच फैमिली का कोई भी वर्ड नहीं आया इंटेरोगेटिव। लेकिन अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम यहाँ पर देखिए डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स भी यूज़ करेंगे। पहले मैं आपको सिंपल एग्जाम्पल दूंगा, उसके बाद देखिए हम करते हैं डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स। जैसे कि देखिए पहला सेंटेंस क्या है आपका, डू यू थिंक पॉजिटिव, क्या तुम पॉजिटिव सोचते हो, ठीक है, क्योंकि देखो सब्जेक्ट क्या है यू, यू के साथ डू, पहले देखो डू डज में से क्या लगाया आपने, डू, यू के साथ डू आएगा। सब्जेक्ट क्या है आपका यू, फर्स्ट फॉर्म क्या है थिंक, ऑब्जेक्ट क्या है पॉजिटिव, ठीक है, तो do you think positive. Next, next sentence में क्या है, जैसे डू यू थिंक नेगेटिव, ठीक है, डू यू थिंक नेगेटिव, तो यानी कि देखो सब्जेक्ट क्या है इसके अंदर यू है ना, यू के साथ क्या आएगा डू डज में से डू आ गया, फर्स्ट फॉर्म क्या है थिंक, ऑब्जेक्ट क्या है नेगेटिव, यानी कि इसमें सब्जेक्ट भी पता है और ऑब्जेक्ट भी पता है। ये देखो सब्जेक्ट आपका ये रहा और ऑब्जेक्ट आपका ये रहा, ठीक है। लेकिन जब आपको सब्जेक्ट नहीं पता या ऑब्जेक्ट नहीं पता, तब हम डब्ल्यू एच फैमिली का यूज़ करते हैं। जैसे कि what do you think, तुम क्या सोचते हो, तुम पॉजिटिव सोचते हो या तुम नेगेटिव सोचते हो, ठीक है। देखो अब यहाँ पर क्या है कि तुम पॉजिटिव सोचते हो या नेगेटिव सोचते हो, हमें तो पता ही नहीं तुम क्या सोचते हो, ठीक है। अब जैसे मान लो आपसे किसी ने पूछा do you live in Delhi, यानी कि इसमें ऑब्जेक्ट क्या है आपका, दिल्ली है, सब्जेक्ट क्या है यू, और इसमें do you live in Chennai, you क्या है सब्जेक्ट, लिव क्या है वर्ब है, और चेन्नई क्या है ऑब्जेक्ट है। लेकिन हमें नहीं पता कि आप कहाँ रहते हो, दिल्ली में रहते हो या चेन्नई में रहते हो, तो डब्ल्यू एच फैमिली का यहाँ पर वर्ड यूज हो गया, ठीक है। वेयर डू यू लिव, ठीक है। तो ये हो गया डब्ल्यू एच फैमिली का क्वेश्चन, यानी कि ऑब्जेक्ट नहीं पता हमें। सीधे नेक्स्ट वन, जैसे यहाँ पर क्या है, डज ही स्पीक ट्रूथ, क्या वह सच बोलता है। डज ही स्पीक लाई, क्या वह झूठ बोलता है। अब why does he speak lie, यानी कि हमें नहीं पता वो क्यों झूठ बोलता है। या does she wake up early, वो कब उठती है। Does she wake up late, क्या वो लेट उठती है। But when does she wake up, वो कब उठती है, ठीक है। पहले सेंटेंस में क्या है, ऊपर देखो सब्जेक्ट भी है ऑब्जेक्ट भी है, ठीक है। लेकिन जब हमें ऑब्जेक्ट नहीं पता होता तब हम डब्ल्यू एच फैमिली का यूज़ करते हैं, सिंपल, ठीक है। आई होप कि आपको ये भी क्लियर हो गया। सी द नेक्स्ट वन, जैसे डज ही कॉल यू, क्या वह आपको कॉल, एक मिनट थोड़ी सी स्लाइड जल्दी से नीचे चली गई, हम्म, जैसे डज ही कॉल यू, ठीक है, क्या वह तुम्हें कॉल करता है। डज she call you, क्या वो तुम्हें कॉल करती है। लेकिन यहाँ पर आपने ध्यान रखना है, मैं आपको एक छोटा सा फार्मूला जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था प्रेजेंट इंडेफिनिट के, जो हु वाले क्वेश्चंस होते हैं वो सिंपल इंटेरोगेटिव के हिसाब से बनते हैं। जैसे हु कॉल्स यू, यानी कि आपको कोई एक जना कॉल करता है, ठीक है। अब इसके लिए आपने क्या करना है, उसके लिए आपने सिंपल सब्जेक्ट वाला फार्मूला याद रखना है जो सिंपल इंटेरोगेटिव है, सॉरी सिंपल प्रेजेंट इंडेफिनिट है, जिसे हम प्रेजेंट सिंपल भी कहते हैं। देखो हु कॉल्स यू, अब मान लो यहाँ पर आपको कौन कॉल करता है, आप बोलोगे कि यार राम कॉल करता है, तो आप लिखोगे राम, ठीक है, कॉल्स मी, थोड़ा सा मैंने ज़्यादा बड़ा लिख दिया, ठीक है, राम कॉल्स मी। अभी एक मिनट इसको रफली मिटा देते हैं। देखो नेक्स्ट देखो हु कॉल यू, अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपके हैं प्लूरल, जब सिंगुलर होगा तो हु कॉल्स, अगर ज़्यादा जने बुलाते हैं आप बोलोगे राम एंड श्याम, यहाँ प्लूरल हो गए, कॉल मी, ठीक है। जैसे देखो मैंने इसको समझाने के लिए अच्छे से दोबारा से सिंपल का फार्मूला लिख दिया है, अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आया तो ध्यान से देखो। सिंपल जब फार्मूला बनाते हैं तो सब्जेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस ई एस और ऑब्जेक्ट लगाते हैं हम, ठीक है। जैसे देखो सर हमें पढ़ाते हैं, सर क्या है सब्जेक्ट है, फर्स्ट फॉर्म क्या है टीच, एस ई एस आएगा आएगा, लास्ट में क्या है सी एच तो ई एस आ गया। सर टीचेज मी, सर मुझे पढ़ाते हैं, मैम टीचेज मी, मैम मुझे पढ़ाती है, क्योंकि सिंगुलर है तो एस ई एस आएगा, लेकिन सर और मैम दोनों पढ़ाते हैं तो एस ई एस का यूज नहीं होता। हमने क्या लिखा, टीच मी, ठीक है, दैट्स इट. तो ये क्या है आपके सिंपल सेंटेंस। लेकिन जैसे ही आप हु वाला क्वेश्चन बनाते हो तो आपने ये ध्यान रखना है, आपने सब्जेक्ट तो इसमें दिया ही नहीं, यानी कि इसमें मान लो आपका क्या है, इसमें आपका सब्जेक्ट क्या है गायब हो गया। एक मिनट इसको हटाते हैं, ये देखो हाँ, इसमें क्या है, देखो सब्जेक्टिव क्वेश्चन के अंदर क्या है, जैसे मान लो सब्जेक्ट नहीं होगा इसलिए इस सब्जेक्ट को उड़ा दो, इसको भी उड़ा दो, इसको भी उड़ा दो, ठीक है। अब हमने ध्यान रखना है कि हू कॉल्स यानी कि हू टीचेज यू. अगर हम यहाँ पर सब्जेक्ट के बदले क्या लिख दें, हु, तो इसका मतलब कौन तुम्हें पढ़ाता है, हू टीचेज यू, ठीक है। तो आप बोलोगे सर टीचेज मी, है ना। अभी मैंने नीचे लिखा हुआ ये एग्जाम्पल दिखाऊंगा आपको। अगर हम यहाँ पे लिखे हू टीचेस, देखो एक मिनट ये स्लाइड देखो, ठीक है, देखो हू टीचेज यू, तुम्हें कौन पढ़ाता है। जब आप बोलते हैं सर पढ़ाते हैं तो सर टीचेज मी, यानी कि ये सिंगुलर एस ई एस का यूज़ होगा। जब भी हु वाला क्वेश्चन होगा तो हु यानी कि सब्जेक्ट के बदले क्या लिखा आपने, सर के बदले लिख दिया आपने हु। फर्स्ट फॉर्म क्या है, टीच। अब यहाँ पर क्या ऑब्जेक्ट यू, तुम्हें कौन पढ़ाता है, तो आपने बोला sir teaches me. Next question में क्या है, जैसे देखो हू टीच यू, यहाँ पर प्लूरल है, तुम्हें कौन कौन पढ़ाता है। अब आप यहाँ पर देखो जब सिंगुलर होगा तो आप ये बोल सकते हैं सर पढ़ाते हैं या फिर मैम टीचेज मी, मैम मुझे पढ़ाती है। लेकिन अगर आपसे पूछा किसी ने हू टीच यू, मैं दोबारा से बता रहा हूँ, देखो अगर आपसे कोई बोलेगा हू टीच यू, इसका मतलब है कि आप प्लूरल जानना चाहते हो, आपको कौन कौन पढ़ाता है, तो आपका आंसर क्या होगा, सर और मैम पढ़ाते हैं, sir and ma'am teach me, ठीक है। या आप शॉर्ट में कह सकते हैं क्या, आप ये कह सकते हैं कि दे टीच मी, यानी कि वे पढ़ाते हैं मुझे, ठीक है। ऐसे ही हु वाला था, she calls me, he calls me, like this, ठीक है। तो अब ये सेंटेंसेस हो गए। अब देखो नेक्स्ट देखो, जैसे मान लो प्लूरल बुला रहा है आपको, जैसे गीत और हरलिव कॉल मी, ठीक है, या दे कॉल मी, ठीक है। मैंने दोबारा से लिख दिया है, जब भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा यानी कि हमें सब्जेक्ट नहीं पता होगा तो हमने क्या करना है, पहले सिंपल फार्मूला लिखना है, सब्जेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, एस या ई एस और ऑब्जेक्ट। लेकिन हम सब्जेक्ट के बदले क्या लिखेंगे, हु, हू हेल्प्स यू, तुम्हारी मदद कौन करता है। क्योंकि देखो एक जना करता है, जैसे बोलोगे ही हेल्प्स मी, ही के साथ एस ई एस आता है। जब हम क्वेश्चन पूछेंगे तब उसमें भी हमें एस लगाना है, ठीक है। जैसे she helps मी तो एस लगा दिया, लेकिन जब हम क्वेश्चन पूछेंगे आपकी हेल्प कौन करता है, तो सब्जेक्ट के बदले who, first form help, S E S आएगा, आएगा क्या आ गया एस, क्योंकि लास्ट में O C H S H double S नहीं है। लेकिन टीचेज में क्या था, ये देखो टीचेज में यहाँ पर क्या था, सी एच था, है ना, देख रहे हो। प्लूरल में क्या है, नहीं आएगा। सिंगुलर में क्या है, टीचेस सी एच, तो ई एस लग गया, इधर भी और इधर भी, इधर नहीं लगा और इधर नहीं लगा क्योंकि ये प्लूरल है, ठीक है। अच्छा अब नेक्स्ट देखो एक मिनट के लिए दोबारा से, जैसे यहाँ पर आपका था हू हेल्प्स यू यानी कि ही हेल्प्स मी, ठीक है। अब उसी के साथ साथ जैसे मान लो आपने बोला वो मेरी मदद करती है, she helps मी, लेकिन अगर प्लूरल क्वेश्चन होगा हू हेल्प यू, तुम्हारी मदद कौन कौन करता है, तो they help me. Simple, I hope कि आपको अब क्लियर हो रहा है अच्छे से।
ठीक है, तभी मैंने इसको बिल्कुल डीपली बनाया है। जैसे हु डिस्टर्ब्स यू, आपको कौन डिस्टर्ब करता है, जैसे Rahul disturbs me, Pooja disturbs me, Geet disturbs me, Lucky disturbs me, Harliv disturbs me, ठीक है, जैसे इसमें Ram disturbs me, Rahul disturbs me. लेकिन अगर मैंने ये कह दिया कि आपको यार कौन कौन परेशान करता है बताओ, तो हु डिस्टर्ब यू, इसमें एस नहीं लगेगा क्योंकि प्लूरल है। आप सीधा बोल दोगे दे डिस्टर्ब मी या दो तीन जनों के नाम बोल दो, लाइक दिस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका किसके साथ, यानी कि विद हुम। क्या बोलते हैं इसको? With whom. With whom do you play, तुम किसके साथ खेलते हो, या with whom does she play, वो किसके साथ खेलती है। Do you come here by bus और कार, यानी कि क्या तुम यहाँ बस से आते हो या कार से आते हो, या how do you come here, तुम यहाँ कैसे आते हो, ठीक है। Next, do you use his mobile, क्या तुम उसका मोबाइल यूज़ करते हो। Do you use her mobile, क्या तुम उसका मोबाइल यूज़ करते हो, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो रहा है क्योंकि अब जैसे जैसे आप इंटरेस्ट लेंगे वैसे वैसे आपको चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। अब देखो, whose, whose mobile do you use, या डू यू वॉच मूवीज़, क्या तुम मूवीज़ देखते हो, फिल्में, या do you watch English movies, क्या तुम इंग्लिश मूवीज़ देखते हो, ठीक है। या फिर हमने बोला तुम किस प्रकार की मूवी देखते हो, तो which type of movies do you watch, या which mobile do you use, तुम कौन सा मोबाइल यूज़ करते हो। So like this you can make n number of sentences. Okay guys, thank you so much for listening to me attentively and carefully. और dear students and dear friends, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दिखाएं, क्योंकि ये वीडियो मैं बना रहा हूँ बिल्कुल डीपली पार्ट 1 2 3, ठीक है, और इसका पार्ट 4 भी बनेगा ताकि आपको और अच्छे से प्रैक्टिस हो, नॉलेज हो। और इसके बाद हम काफ़ी सारे टॉपिक्स करेंगे डीपली। जिन बच्चों को इंग्लिश नहीं आती है पढ़ने लिखने बोलने, मैं बिल्कुल हिंदी में समझा रहा हूँ। Otherwise if you want me to teach in English I can do that, but later on we will do. First of all we have to cover the basic things and step by step we will move ahead, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, इन वीडियोस को अच्छे से देखेंगे, समझेंगे और इनको प्रैक्टिस करने के साथ साथ अपनी daily day to day life में यूटिलाइज भी करेंगे, ठीक है, जिससे कि you will be able to understand and you will speak a better English and you will be a good fluent in English, ठीक है। फ्लुएंसी तो धीरे धीरे आती है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप हिंदी मीडियम को इस या इंग्लिश मीडियम को, फ़र्क इससे पड़ता है कि आपको इंग्लिश आती है या नहीं आती है। Nobody is going to ask you whether you were from the backward और the lower और the high standard. The way you speak, the way you talk, the way you move, the way you speak, क्योंकि जब भी हम किसी से बात करते हैं तो हमारी पोल खुल जाती है, ठीक है। तो हमारा व्यवहार हमारी पहचान है, तो हमारी इंग्लिश अच्छी होगी तो धीरे धीरे हम अपने क्या कहते हैं स्टाइल को और स्टैंडर्ड दे सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी Next Video में। टिल देन गुड बाय। आप मुझे Instragram और Telegram पे भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। Thank you so much.